हेलो गाइज, कैसे हो आप लोग। आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इस वीडियो में आपको CNC और VMC programming के बारे में विभिन्न प्रकार की वीडियो मिलती है। आप सभी जानते हैं कि इस चैनल के माध्यम से जितने भी वीडियो आप सभी तक पहुंचते हैं, आप सभी को मिलते हैं, वह सारी वीडियो मशीनों से रिलेटिव होते हैं, चाहे वो VMC मशीन हो, चाहे वो CNC मशीन हो। ठीक उसी प्रकार से हम आप सभी के लिए फिर से एक बार एक CNC प्रोग्रामिंग के ऊपर मैंने वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, जिसमें कि आपको यह मालूम होगा कि सबसे पहले प्रोग्रामिंग सीखने से पहले हमें अगर सॉलिड व्यू अगर देखने को मिल जाता है तो काफ़ी कुछ चीज़ें उनसे यह क्लियर हो जाती हैं कि वह किस प्रकार का शेप है, क्या-क्या उसमें बनने वाला है और हम किस चीज़ को ईज़िली रूप से बना सकते हैं और किस चीज़ को बनाने में हमें परेशानी हो सकती है। अगर हमें स्केच मिलता है तो हमें उतना क्लियर नहीं हो पाता है कि हमें आखिर में किस प्रकार का जॉब हमें बनाना है, लेकिन जब हमें थ्री डी व्यू मिल जाता है तो उससे हम काफ़ी अनुमान लगा लेते हैं कि हाँ, इस प्रकार का शेप रहने वाला है। ठीक उसी प्रकार से आप यह देख रहे हैं कि यह जो वीडियो मैं शूट कर रहा हूँ यह एक राउंड पार्ट है और यह CNC मशीन पर ही बन पाएगा और यह जॉब CNC मशीन के लिए ही है, है ना। यह VMC मशीन पे नहीं बन सकता, यह CNC मशीन का ही जॉब है। तो जैसा कि आपने इसका थ्री डी व्यू आपने काफ़ी अच्छी तरीके से देख लिया है। अब हम एक नज़र डालते हैं इसके ड्राइंग के ऊपर, जिसमें यह साफ-साफ सारी डायमेंशंस जो इसमें दी हुई हैं वह सारी चीज़ पहले एक एक करके समझना बहुत ज़रूरी होता है, ताकि हमें यह क्लियर हो जाए कि हमें इस ड्राइंग के ज़रिए पार्ट में क्या-क्या काम करना है, है ना। सबसे पहले इस व्यू को हम देखते हैं। इसमें अगर हम बात करें तो इसकी जो टोटल लेंथ है यह 41.5 है और यहाँ से इस वाले फेस से जो देख रहे हैं माउस का कर्जर है ना, साफ-साफ दिखाई पड़ रहा होगा, यहाँ से इसकी लेंथ जो है 33.0 है और यहाँ से फेस से इस स्टेप की लेंथ है 28.5 और इस फेस से इस वाले स्टेप की लेंथ है 9.5। सबसे पहले अगर हम ड्राइंग को अच्छी तरह से रीड कर लेते हैं तो हमें प्रोग्राम बनाने से पहले 50% जो चीज़ें होती हैं वह क्लियर हो जाती हैं। इसलिए ड्राइंग को रीड करना आना काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है प्रोग्राम बनाने के लिए, है ना। इससे क्या होता है कि हम काफ़ी चीज़ें समझ जाते हैं और हमें यह मालूम चल जाता है कि ये जो कोऑर्डिनेट्स होते हैं, डायमेंशंस, डायमीटर कहाँ मांगी होती है, कहाँ से कहाँ की ये लेंथ होती हैं। तो जब हम एक एक करके इस चीज़ को रीड करते हैं तो ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। अब हम बात करते हैं इस तरफ की जो डायमेंशंस हैं वह डायामीटर्स हैं। तो ये जो है ये डायामीटर, ये आईडी है, यह 20 की है और ये जो ओडी है यह 32 है और नेक्स्ट 42 डायामीटर, ये देखिए, ये है ना, आप माउस देखिए यहाँ से जो ये डायामीटर क्लियर हो रहा है यह 42 है और ये वाला जो शेप ये, ये, ये जो ओडी बन रहा है यह 60 का है, ठीक है। अगर हम बात करें लेफ्ट साइड से तो ये जो ये है ना, ये देखिए ये एक डायमीटर बन रहा है, ये ग्रुप टाइप का, जब यहाँ से ऐसे शेप जाएगा तो ये जो डायमीटर है 36 का है और यहाँ पे ये जो है 46 है, है ना। ये स्टेप है, ये कौन सा स्टेप है, ये देखिए अगर हम बात करें तो ये जो स्टेप है, ये, ये जो स्टेप है, ये वाली, ये, ये है ना, ये काउंटर है ना यहाँ से यहाँ का, ये वाली जो काउंटर है हम इसके बारे में बात कर रहे थे, ये 46 है।
ये 46 क्लियर हो गया। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट व्यू की ओर, ठीक है। ये जो शेप आप देख रहे हैं यह VMC पे बनेगा। इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं देखिए, इसमें सबसे पहले ये जो होल दिए हुए हैं 1 2 3 4 5, है ना, 1 2 3 4 5 6, ये 6 नंबर्स के जो होल हैं वो कितने के हैं ये देखिए दिया हुआ है 8 एम एम का है, है ना, 6 नंबर्स होल्स है। और ये, ये देखिए क्या लिखा हुआ है, thirty seven point five R thirty seven point five जो pcd है इस pcd के ऊपर यह बनने वाला है, ठीक है। और अगर हम बात करें इस वाले लाइन से इस वाले, ये जो है ये इसकी एंगल है 60 डिग्री का, ठीक है। एक होल से दूसरे होल के बीच जो है वह 60 डिग्री है, 60 डिग्री है। अगर हम इसकी डायमेंशन की बात करें, है ना, डायमेंशन की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ से यहाँ की डायमेंशन आपकी है sixty four, sixty four point nine five. Same इसी प्रकार से यहाँ से यहाँ तक की डायमेंशन सेम हो जाएगी, ठीक है। आप माउस का कर्सर देख रहे हैं। अगर हम इसकी बात करते हैं यहाँ से सेंटर लाइन की, तो ये है 18.75 का, और अगर हम इसकी बात यहाँ से भी करें इस सेंटर लाइन से तो यहीं पे होगा, जस्ट इसका अपोजिट इधर हो जाएगा। अगर हम टोटल ऐड करके बात करते हैं तो यह 37.5 का होता है, ठीक है। यहाँ से अगर हम इसकी बात करें 32.48, और यहाँ से यहाँ की भी अगर हम बात करते हैं तो सेम उतना ही होगा। देखिए अभी अगर हम आपको निकाल के दिखाते हैं तो ये उतना ही आने वाला है। देखिए इधर 60 डिग्री हो गया। अगर हम डायमेंशन की बात करें तो डायमेंशन की अगर हम बात करते हैं ये कितना आ रहा है 32.48, ठीक है। और नीचे कितना है 32.48, दोनों सेम हो गया ना। इस प्रकार से यह अगर हमें कोऑर्डिनेट डालना अगर पड़ा VMC में तो हम इस प्रकार से इसमें सारी कोऑर्डिनेट जो हमने बताया इस प्रकार से हम एक एक करके एक्स वाई का कोऑर्डिनेट हम दे सकते हैं। अगर ये देखिए ये डिटेल है, ये डिटेल सी है। अब इसमें कितनी सारी डायमेंशंस होती हैं वह देखिए। अगर हम बात करें, ये देखिए ये ये डिटेल सी हो गया ना, ये ये कौन सा है, एक बार हम थ्री डी व्यू पे नज़र मार लेते हैं, ठीक है। ये ये जो शेप दिखाई पड़ रहा है ना आपको, ये जो शेप यहाँ से यहाँ बन रहा है, है ना, ये जो शेप बन रहा है, ये यहाँ से ये ओडी है, ये एंगल है, ये ओडी है, ये रेडियस है, ये फेस है। तो ये जितने भी डायमेंशंस इसमें मांगी हुई है वो सारी चीज़ें हम यहाँ से ये डिटेल सी से हम क्लियर कर देंगे, ठीक है। अब इसमें क्या है, देखिए ये रेडियस हो गया और यहाँ से यहाँ 60 डिग्री का एंगल है, इसकी लेंथ कितनी है 2.6, कितनी है 2.6। ये ओडी हमने यहाँ इस पहले क्लियर कर दिया था, ये ओडी, ये ये है ना, ये वाली ओडी है 42, ठीक है। इसके बाद यहाँ से ये एंगल है 30 डिग्री का, यहाँ रेडियस है 0.5 का और यहाँ भी रेडियस है 0.5 का, ठीक है। और इसकी ये 30 डिग्री की जो लेंथ है, ये देखिए, ये है ना, ये ये लेंथ है ना, ये लेंथ है, ठीक है। तो आपने देखा कितनी बारीकी से आपने ड्राइंग को काफ़ी अच्छी तरीके से अंडरस्टैंड कर लिया है कि जितने भी डायमेंशंस इसमें दिए हैं आप बारीकी से सारी डायमेंशंस के बारे में समझ पाए। एक एक करके मैंने समझाया। अब इसका जब भी हम प्रोग्राम बनाएंगे तो हमें काफ़ी इजी होगी इसको बनाने में, है ना, काफ़ी इजी होगी। और, और जब हम इसका मॉडल देख लेते हैं तो हमें और आसानी हो जाती है, है ना, तो हमें और आसानी हो जाती है, हम आराम से बनाते हैं और हमें कोई दिक्कत नहीं होती है, है ना। तो ड्राइंग सबसे पहले समझना बहुत ज़रूरी होता है। जब हम ड्राइंग को समझ जाते हैं तो हम काफ़ी अच्छी तरीके से प्रोग्राम भी बना लेते हैं, कहीं मिस्टेक भी नहीं होता है और हमारा काम जो है हंड्रेड परसेंट सफल हो जाता है। जब हम ड्राइंग को नहीं समझ पाते हैं तो हमें ये समझ में नहीं आता है कि किसका कोऑर्डिनेट कहाँ पे है, कहाँ से कहाँ तक है, इसकी रिक्वायरमेंट क्या है, तो हम समझ नहीं पाते हैं। इसलिए ड्राइंग को समझना सबसे पहले बहुत ज़रूरी होता है।
ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you, bye bye.